नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से chanakya niti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। chanakya niti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि अधूरा ज्ञान सदैव घातक होता है। दोस्तों, chanakya niti में बताया गया है, हम अपने जीवन में अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के लोगों से कोई ना कोई सीख ग्रहण कर सकते हैं, क्योंकि हमारे जीवन में हर दिन हमारा परिचय कई प्रकार के लोगों से होता रहता है, जिनमें अच्छे स्वभाव और बुरे चरित्र के लोग भी होते हैं। हम अपनी समझ और बुद्धिमानी से अच्छे लोगों के साथ ही बुरे लोगों से भी कई गुण प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya niti के अनुसार इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, acharya chanakya कहते हैं, अच्छाई को ग्रहण करें। इस सृष्टि में हर जगह अच्छाई और बुराई दोनों ही व्याप्त हैं। जिस प्रकार विष और अमृत दोनों के होने पर हमें केवल अमृत को ग्रहण करना चाहिए, उसी प्रकार अच्छाई और बुराई दोनों के होने पर हमें केवल अच्छाई के गुणों को ही ग्रहण करना चाहिए, क्योंकि अच्छाई के गुणों का सम्मान होता है। आगे बताया गया है मूल्यवान वस्तु का मोल। दोस्तों, acharya chanakya कहते हैं, हमें हमेशा मूल्यवान वस्तुओं की कदर करनी चाहिए, उनके मोल को समझना चाहिए, चाहे वो किसी गंदगी में ही क्यों ना पड़ी हो। जिस प्रकार गंदगी में यदि सोना और या अन्य कोई आभूषण या कोई कीमती वस्तु पड़ी हुई मिले तो उसे हमें अवश्य उठाना चाहिए। उसी प्रकार किसी भी मूल्यवान वस्तु को हमें ले लेना चाहिए, चाहे वो कितनी भी गंदगी में क्यों ना पड़ी हो। दोस्तों, आगे बताया गया है उत्तम विद्या की श्रेष्ठता। acharya chanakya कहते हैं कि उत्तम विद्या सबसे अनमोल होती है, इसलिए यदि कोई उच्च विद्या या ज्ञान किसी ऐसे व्यक्ति से लेना पड़े जो अपने कर्मों से और स्वभाव से नीच प्रवृत्ति का हो, तो भी हमें संकोच नहीं करना चाहिए। ऐसे दुष्ट, अधर्मी और नीच प्रवृत्ति का व्यक्ति यदि उत्तम विद्या का जानकार है तो उसे हमें अवश्य प्राप्त करना चाहिए। अगली बात बताई गई है सुसंस्कारी स्त्री। चाणक्य जी ने कहा है, किसी विवाह योग्य वर को ऐसी सुसंस्कारी स्त्री से अवश्य विवाह करना चाहिए जिसके परिवार के लोग चाहे दुष्ट स्वभाव के, संस्कारहीन, चरित्रहीन और बुरे व्यवहार वाले क्यों ना हो। यदि ऐसे अधर्मी और संस्कारहीन परिवार की कोई कन्या शिक्षित, सर्वगुण संपन्न, सुसंस्कारी और अविवाहित है तो उससे किसी सुयोग्य वर को अवश्य विवाह करना चाहिए, इसमें कभी भी संकोच नहीं करना चाहिए। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में। तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.